हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel pick the fight civil service academy में स्वागत है। बहुत बहुत अभिनंदन है आप सभी लोगों का। आज हम लोग देखेंगे रॉलेट एक्ट, क्योंकि हम जिस किताब को पढ़ रहे हैं वो हमारा 8th class का आधुनिक भारत का इतिहास हो जाता है। और यह जो किताबें हैं वह SCERT की किताब हो जाती है, जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। हम अभी भी कहते हैं कि अगर टीचर आपको बनना है, BPSC का टीचर बनना है, तो दो किताबें आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। बाकी जो भी नोट्स है, जो भी मटेरियल आपके मार्केट में मिलते हैं, वो ज़्यादा काम का नहीं है जितना बहुत इम्पोर्टेंट, जितना काम का ये सब चीज़ें हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो देखिएगा SCERT की किताबें जो है, SCERT की जो किताबें हैं, और प्लस में अगर आप पढ़ना चाहें तो NCERT की किताबें भी पढ़ सकते हैं। SCERT की किताबें बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है आपके एग्ज़ाम के लिए। यहाँ तक कि इस किताब को पढ़ने के बाद लोग BPSC का जो सिविल सर्विसेज है उसे भी कंप्लीट करते हैं। तो हालांकि अगर हम लोग बात करें कि इसके पूर्व में जो अध्यक्ष थे उन्होंने ये बात कहा था कि अब आपको जो बाज़ार की जो किताबें हैं या जो वन लाइनर जो किताबें आप पढ़ के आते हैं एग्ज़ाम देने के लिए, इससे आपकी मौलिकता और बौद्धिकता नहीं बनती, बल्कि यह खतरे में पड़ जाता है। अब आपको किताबें पढ़ के आनी चाहिए। यानी कि वो कहना चाहते हैं कि थोड़ा बहुत गहराई में जा कर के पढ़िए, ताकि आपके हाथों से एक भविष्य का निर्माण होने जा रहा है और भविष्यकर्ता भी बड़ा ही खूबसूरत होना चाहिए, है ना। वो मौलिक होना चाहिए, वो बौद्धिक होना चाहिए, वो नैतिक भी होना चाहिए, और ख़ास करके वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी उसके पास होना चाहिए। वो सारा चीज़ें आपको जो इतने सारे जो आयाम का जिक्र मैंने जो किया, ये सब चीज़ें आपको इन सारी किताबों से मिल जाती है। तो चलिए हम लोग देखेंगे। इसके पहले हम लोगों ने 3-4 क्लास किया होगा। आज हम लोग देखते हैं रॉलेट एक्ट हो जाता है। तो रॉलेट एक्ट के बारे में हम लोग समझेंगे कि आखिर ये है क्या। देखिए, बंगाल विभाजन से आप ये देख सकते हैं कि बंगाल विभाजन से, यानी कि बंग भंग कह सकते हैं, जो उत्पन्न असंतोष ने भारत में आतंकवाद को पनपने का मौका दिया। कुछ कारण हम लोग जानेंगे। जैसे रॉलेट एक्ट था, इसे लागू करने के पीछे क्या कारण रहा, क्योंकि आपको ये बात पता होगा कि अंग्रेजी हुकूमत या ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में जब आई तो बेवकूफ़ आदमी नहीं था। कोई भी कानून और कोई भी अधिनियम लाने के पीछे उसका एक मकसद था, एक कारण भी रहा था। हम लोग इसी कारण पे थोड़ा सा जिक्र करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे, फिर इसके बारे में जानेंगे कि रॉलेट एक्ट आखिर है क्या, क्यों विरोध हो रहा था, क्यों इसके वजह से बहुत बड़ा घटना घट गया, है ना, क्या वजह रही, इसका क्या परिणाम हुआ। बहुत सारे राष्ट्रीय जो क्रांतिकारी युवा और राष्ट्रीय जो नेता हैं, जो महात्मा गांधी भी हुए, इन सारे लोगों ने इसके बारे में क्या कहा, मोतीलाल नेहरू ने क्या कहा।
तो शंकरन नायर ने भी क्या कहा, इन सारे लोगों के बारे में हम लोग जानेंगे ताकि यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, निश्चित तौर पे पूछे ही जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे कि बंग भंग जो 1905 में बंगाल का जब विभाजन हुआ तो बंगाल के विभाजन में आप देखते होंगे हिंदू मुसलमानों के बीच में जो एकता दिख रही थी, उनके बीच में जो अगाध प्रेम दिख रहा था एक दूसरे के बीच में, यानी कि राष्ट्रीय चेतना जो विकसित हो रही थी, उसी को तोड़ने के लिए यह काम किया गया। आप देखते होंगे बंग भंग से एक असंतोष युवाओं के मन में एक पीड़ा की तरह उभर के सामने आया, जो मौका दिया आतंकवाद को फैलाने का। यह दृष्टिकोण है, भारतीय दृष्टिकोण कहे या अंग्रेजी हुकूमत का दृष्टिकोण कहे, अलग अलग होता है। एक तो पहला कारण आपको बंग भंग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे बहुत ऐसे जो क्रांतिकारी जो युवा जो वर्ग के लोग थे, वो चाहते थे कि क्रांतिकारी संगठनों का स्थापना किया जाए और सशस्त्र विद्रोह के माध्यम से वह ब्रिटिश हुकूमत को पलट देना चाहती थी। ब्रिटिश हुकूमत को पलट देना चाहती थी, यानी कि बम और पिस्तौल पे उनका ज़्यादा भरोसा होते जा रहा था। और ये कौन सा वर्ग थे? यह वो वर्ग थे जो युवा वर्ग थे, उनके अंदर बहुत सारा असंतोष था। वो चाहते थे कि सशस्त्र विद्रोह के माध्यम से हम ब्रिटिश हुकूमत को क्या करेंगे, ख़त्म कर देंगे। और यह क्रांतिकारी आंदोलन को काफ़ी तीव्र गति से बढ़ाना भी चाहते थे। आप देखते होंगे इन्हीं सब क्रांतिकारी विचारधाराओं को कुचलने के लिए भारत सरकार ने एक अधिनियम भी पारित किया था। इसके पहले, रोलेट एक्ट के पहले उन्होंने एक अधिनियम भी पारित किया था जिसको हम लोग भारत सुरक्षा अधिनियम कहते हैं। याद रखिएगा, भारत सुरक्षा अधिनियम कहते हैं। इस अधिनियम को उन्होंने पारित भी किया था ताकि क्रांतिकारी विचारधाराओं को कुचला जा सके, उसको दबाया जा सके। लेकिन इसी बीच प्रथम विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया और प्रथम विश्व युद्ध में जब ब्रिटिश हुकूमत सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व हो गई तो इसका फ़ायदा हमारे भारत में क्रांतिकारी विचारधारा के मानने वाले लोगों को सबसे ज़्यादा हुआ। और इसी समय, इसी बीच में क्रांतिकारी संगठनों का बहुत सारा निर्माण होने लगा। आप यहाँ पे देखते होंगे जर्मनी और जापान में भी क्रांतिकारी संगठन का स्थापना हो गया। यहाँ तक कि रूस में भी 1917 में जो क्रांति हो गई थी, उस क्रांति से प्रेरणा भी हमारे भारत के क्रांतिकारी युवाओं ने लिया था। और ये सिलसिला प्रथम विश्व युद्ध में 1914 से लेकर के 1918 के मध्य में ये सारा चीज़ें हो रहा था। आप चीज़ों को समझिए।
ब्रिटिश हुकूमत ने एक कानून बनाई थी जिसको हम लोग भारत सुरक्षा अधिनियम कह रहे थे। यह भारत सुरक्षा अधिनियम का वैलिडिटी ज़्यादा दिन तक नहीं था। इस बात को अंग्रेजी हुकूमत अच्छी तरह से समझती थी और अंग्रेजी सरकार इस बात को यह भी समझती थी कि यह कानून क्रांतिकारी संगठनों को दबाने के लिए पर्याप्त नहीं है और उनको एक चिंता सताया जा रहा था, क्योंकि एक तरफ क्रांतिकारी संगठन और क्रांतिकारी युवाओं में एक जोश खरोश सशस्त्र विद्रोह का इस तरह से हवा बह रही थी कि उसको रोकना बहुत ही मुश्किल होते जा रहा था, और दूसरी तरफ जो अंग्रेजी हुकूमत थी उसको इस बात का डर भी था कि अगर इन क्रांतिकारी जो विचारधारा के लोग हैं, अगर इनको समझिए कि ज़बरदस्ती अगर दबाया नहीं गया तो ब्रिटिश हुकूमत को ज़्यादा दिनों तक भारत में रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और यही वजह था कि उन्होंने आप देखिएगा, यही वजह था कि उन्होंने सर सिडनी रॉलेट एक व्यक्ति थे, सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ और इस तरीके से एक कानून बना जिसको हम लोग रॉलेट एक्ट कहते हैं। <clears throat> अगर रॉलेट एक्ट की बात करें तो उसमें ये लिखा गया था, इसमें ये कहा गया था कि किसी भी क्रांतिकारी युवाओं को या किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर उसे गिरफ्तार किया जा सकता है, उस पर मुकदमा चलाई जा सकती है और न्यायालय इन भारतीयों के पक्ष में कुछ नहीं करेगी। ठीक है, क्या होगा, न्यायालय इसके विरोध में कुछ नहीं करेगी। इसका प्रकाशन जो था, प्रकाशन अप्रैल 1918 में, याद रखिएगा अप्रैल 1918 में इसका प्रकाशन जो है हो गया। जैसे ही प्रकाशन हुआ, इस एक्ट के विरोध में प्रदर्शन हो गए, हड़ताल हो गए, पूरे भारत को बंद कर दिया गया। महात्मा गांधी ने इस कानून को वापस लेने के लिए निवेदन भी किया, लेकिन इस निवेदन का ब्रिटिश हुकूमत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। चीजों को समझिए, महात्मा गांधी ने ही नहीं बल्कि पूरे भारत में एक समझिए कि आंदोलन खड़ा हुआ, एक विरोध खड़ा हो गया इस कानून के प्रति, और इस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा ब्रिटिश हुकूमत को, और ना उन लोगों ने इस कानून को वापस लिया। इस कानून को मोतीलाल नेहरू ने बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील का कानून कहा। महात्मा गांधी ने तो इस कानून को शैतानी सरकार की कानून भी कह डाली।
ये सब चीज़ें जो था, समझिए कि जो भारत में जो आप देख रहे हैं रोलट जो सत्याग्रह था, ये यहाँ पे बहुत तीव्र गति से समझिए कि हो रहा था। इसी समय एक चीज़ और भी था, आप देख सकते हैं <clears throat> 30 अप्रैल को, डेट याद रखिएगा ताकि पूछा जा सकता है, 30 अप्रैल 1919 को पूरे भारत के लोग एक दिन का उपवास रखा था। भारत की पूरी दुकानें बंद कर दिया गया था इस विरोध में। और उस दिन भारत की जो आवाम थी, भारत की जो जनता थी, एक दिन का उपवास रखा था। कब उपवास रखा था? 30 अप्रैल 1919 को। और फिर से आप देखिएगा यहाँ पे 6 अप्रैल को भी पूरे देश में हड़ताल हुआ था और सबसे ज़्यादा इसका असर आपको दिल्ली और पंजाब में देखने को मिला। सबसे ज़्यादा इसका असर दिल्ली और पंजाब में आपको देखने को मिला। एक घटना घट जाती है यहाँ पे देखिएगा, एक घटना घटती है, आप लोग इसका थोड़ा सा जिक्र कर लें क्योंकि ये पूछा जाता है। कहा जाता है कि जब इस कानून को पारित कर दिया गया तो वो घटना थी पंजाब में। पंजाब के पहले अगर देखेंगे तो दिल्ली में भी घटना घटती है। दिल्ली में और पंजाब में दोनों में आप देखिएगा इसके विरोध में बहुत सारे ऐसे भी घटनाएं घटती हैं जिसका अंजाम वहाँ के लोगों को अपनी जान गंवा करके देना पड़ता है। इस कानून के विरोध में पुलिस और क्रांतिकारियों के मध्य में जो युद्ध होता है, मतलब समझिए कि जो मुठभेड़ होता है, उसमें बहुत सारे जो भारत के जो लोग होते हैं उनकी मृत्यु हो जाती है। एक घटना होती है आपके पंजाब में, एक घटना होती है आपके पंजाब में, और वह समय रहता है 13 अप्रैल, है ना, 13 अप्रैल 1919 का। याद रखिएगा 13 अप्रैल 1919 का वो घटना रहता है, 13 अप्रैल 1919 का। इस समय <clears throat> एक कानून पारित किया जाता है, यही कानून है जिसको हम लोग रॉलेट एक्ट बोलते हैं। और उसमें यह भी कहा जाता है जिसका उजागर अंग्रेजी सरकार नहीं करती है। 13 अप्रैल के दिन उन्होंने ये घोषणा कभी नहीं किया कि सार्वजनिक स्थलों पे जो सभा है, महासभा जो बनाई जा रही है, उस पर प्रतिबंध लगाई गई है। ये सब चीज़ें अंग्रेजी सरकार के द्वारा उजागर या प्रकाश में नहीं लाया गया। और यही वजह था कि रॉलेट एक्ट के यानी कि संदेह के आधार पे दो जो कांग्रेसी कार्यकर्ता थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया। वो दो लोगों का नाम याद रखिएगा, पूछा जाता है, है ना, दो लोगों का जो नाम है पूछा जाता है। एक हो जाते हैं आपको डॉक्टर सत्यपाल, है ना, डॉक्टर सत्यपाल हो जाते हैं, और जो दूसरा नाम हो जाता है मोहम्मद सैफुद्दीन किचलू हो जाता है, है ना, सैफुद्दीन किचलू हो जाता है, याद रखिएगा।
ये पूछा जाता है आपसे, ठीक है। डॉक्टर सत्यपाल और मोहम्मद सैफुद्दीन किचलू हो जाते हैं। इन्हीं को रॉलेट एक्ट के तहत गिरफ्तार कर लिया जाता है। और इन्हीं के विरोध के प्रति बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पंजाब में बैसाखी का वो दिन होता है, है ना, और कहें तो एक मेला भी लगाई जाती है वहाँ पे, और वहीं पे सारे जो लोग हैं इकट्ठा होते हैं। इकट्ठा होने के बाद एक व्यक्ति है जो जिनका नाम है, एक व्यक्ति है, आप यहाँ पे देखते होंगे, उनका नाम है हंसराज, है ना। हंसराज का उस समय भाषण हो रहा होता है। तब तक पंजाब का जो गवर्नर है जिसका नाम है जनरल माइकल ओडायर, है ना, माइकल ओडायर नाम रहता है, ओडायर, माइकल ओडायर उस भीड़ पर गोली चलाने का आदेश दे देता है। माइकल ओडायर जो है, जो भीड़, जो जनता इकट्ठा होती है पंजाब के अमृतसर में जालियांवाला जो बाग है जिसके नाम से हम लोग जानते हैं, उसी में भीड़ सारे जो लोग रहते हैं, बच्चे, बूढ़े, जवान जो भी हैं, महिलाएं, सारे लोग इकट्ठा होते हैं। उसी भीड़ के बीच में माइकल ओडायर वो गोली चलाने का आदेश दे देता है और लगातार गोलियां 10 मिनट तक चलती हैं, 10 मिनट तक गोलियां चलती हैं, जिसमें 1650 राउंड, याद रखिए 1650 राउंड जो है गोलियां चलाई जाती है, जिसमें बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो जाती है, बहुत सारे लोग घायल हो जाते हैं। सरकारी आंकड़ा यह कहता है, सरकारी आंकड़ा कहता है कि 379 जो लोग थे वो यहाँ पे मृत्यु हो गए और लगभग 1137 जो लोग थे वो घायल हो गए। यह सरकारी आंकड़ा है। यह आपका सरकारी आंकड़ा है जो कहता है कि 379 लोग हैं उनकी मृत्यु हो गई और लगभग 1137 जो लोग होते हैं वो घायल हो जाते हैं। ये सरकारी आंकड़ा है। लेकिन ये भी कहा जाता है कि 1650 राउंड जो है गोलियां चली और 10 मिनट ये गोलियां लगातार चलते रहा। और यह आदेश दिया था माइकल ओडायर ने, और इनके बारे में कहा जाता है कि यह पंजाब के सबसे तानाशाह गवर्नर थे, तानाशाह गवर्नर थे। एक चीज़ आप समझिएगा, ये रोलेट एक्ट के तहत जो घटना पंजाब में घटी 13 अप्रैल 1919 को, याद रखिएगा, जिसे हम लोग जालियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जानते हैं।
जिसे हम लोग जालियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जानते हैं। और इसी से क्षुब्ध होकर के बहुत सारे ऐसे राष्ट्रीय नेता हैं जिन्होंने, और इसी समय देखिएगा, इसी समय से ही महात्मा गांधी का प्रवेश सक्रिय रूप से कांग्रेस के तरफ और राजनीति के तरफ, भारतीय राजनीति की तरफ हो जाता है। यही घटना होती है। यही घटना बहुत सारे ऐसे क्रांतिकारी लोगों को एक मोड़ दे देता है, एक अलग आयाम दे देता है। इसी समय रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर नाइटहुड की उपाधि लौटा दी। इसी से क्षुब्ध होकर के, नाराज होकर के महात्मा गांधी ने जो कैसरे हिंद की उपाधि उनको मिला था भारत ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा, उसको उन्होंने लौटा दिया। एक प्रश्न जो पूछता है आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता है आपसे, है ना, कि शंकरन नायर ने, याद रखिएगा, शंकरन नायर ने, ठीक है, न्यायालय की कार्यकारिणी परिषद से उन्होंने क्या किया, अपना त्याग पत्र दे दिया। याद रखिएगा सब, वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से, है ना, कार्यकारिणी परिषद से त्याग पत्र किसने दिया, यह भी सवाल पूछा जाता है, बीपीएससी में बहुत बार पूछा गया है। पूछा जा सकता है कि वायसराय के कार्यकारिणी परिषद से किसने त्याग पत्र दे दिया, कब, तो 1919 में, है ना। 1919 में जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था, उससे क्षुब्ध होकर के इन्होंने ये काम किया। एक और भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है, यहाँ पे देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने, है ना, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने रोलेट एक्ट को, है ना, लिख लीजिए, रोलेट एक्ट को असहयोग आंदोलन का, असहयोग, है ना, असहयोग आंदोलन का क्या कहा, जनक कहा। असहयोग आंदोलन का क्या कहा, जनक कहा। इतना याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने क्या कहा इसको, सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने रोलेट एक्ट को असहयोग आंदोलन का क्या कहा, जनक कहा, है ना। और एक चीज़ याद रहना चाहिए, महात्मा गांधी ने अंग्रेजी हुकूमत को ये बात कहा था कि अगर इस कानून को आपने नहीं वापस लिया तो हम फिर से सत्याग्रह करेंगे। और इसी के एवज में आप देखिएगा, असहयोग जो आंदोलन महात्मा गांधी के द्वारा एक व्यापक आंदोलन जो किया गया, उसमें एक कारण, जो प्रमुख कारण, यह रोलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड भी होता है। एक चीज़ और भी हम लोग देख लें, आप एक चीज़ देखिएगा, यह घटना पूरे भारत को स्तब्ध कर दिया, सकते में डाल दिया। बहुत सारे लोगों ने इसका विरोध किया। बहुत ही क्रांतिकारी जो लोग थे, बहुत ही राष्ट्रीय जो विचारधारा के जो लोग थे, राष्ट्रीय नेता थे, उन लोगों ने भी बहुत ज़्यादा विरोध किया और यहाँ तक कि ब्रिटिश हुकूमत से मांग की कि इसकी निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। और निष्पक्ष जांच में हंटर कमेटी का स्थापना किया गया। याद रखिएगा, हंटर कमेटी जो है इसको बनाई गई। हंटर कमेटी इसलिए आई थी ताकि रोलेट एक्ट और जालियांवाला वाला जो बाग हत्याकांड है उसका जांच कर सके, इसमें किसकी गलती है। कांग्रेस में भी एक समिति का अलग से इसी समय एक समिति का अलग से गठन हुआ जिसकी अध्यक्षता मदन मोहन मालवीय ने किया था, है ना। और इसके सदस्य के रूप में महात्मा गांधी और मोतीलाल नेहरू थे, मोतीलाल नेहरू थे, है ना। इसी समय हंटर कमेटी तो आपको पता होगा लीपा पोती कर दिया। हंटर कमेटी ने ये मानने को तैयार ही नहीं था कि जनरल माइकल ओडायर कोई गलती किया। यहाँ तक कि ब्रिटिश हुकूमत ने उसको एक अलग सम्मान दिया, जिसके बाद जो ब्रिटिश हुकूमत थी, जो ब्रिटिश सरकार थी, उसका चरित्र का पता चल गया, उसका मंशा जो था, उसका उद्देश्य था, उसका पता चला। ये जो समितियाँ जो भारत के द्वारा बनाई गई थी उसमें ये पता चला कि सारा का सारा गलती जो है यह माइकल ओडायर और उनके द्वारा उठाए गए जो भी कदम था उस पर दोष करार इन लोगों ने दे दिया। लेकिन इसका कोई ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, जिसकी वजह से महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को प्रारंभ किया। जैसे में हम लोग आगे पढ़ेंगे, इसको देखते हैं हम लोग इसको। देखिए यहाँ पे कहता है कि राष्ट्रीय आंदोलन में प्रवेश के साथ ही जहाँ गांधी जी ने चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद के आंदोलन के माध्यम से लोगों को विरोध के लिए सत्याग्रह का संदेश दिया। देखिए ये बात तो सबको पता होगा कि भारत में राष्ट्रीय चेतना को उजागर करना बहुत ही मुश्किल काम था, बहुत ही मुश्किल काम था। जो पहली बार आप देखते हैं बाल गंगाधर तिलक ने बहुत ज़्यादा प्रयास किया। यहाँ तक कि वो शिवाजी महोत्सव करते थे, बहुत सारे ऐसे अखाड़ा क्लब की स्थापना उन्होंने किया, बहुत सारे ऐसे हिंदू धर्म को यानी कि धर्म का भी सहारा लिया। बहुत सारे ऐसे राष्ट्रीय नेता थे जिन्होंने लोगों के अंदर राष्ट्रीय चेतना को जगाने का काम किया।
सत्याग्रह क्या चीज़ होता है, भारत के जनमानस इसके लिए तैयार नहीं थे और नहीं समझते थे। लेकिन महात्मा गांधी के आने के बाद और महात्मा गांधी के जैसे ही राजनीति में प्रवेश होता है, भारत की राजनीति में सत्याग्रह का जो समझिए कि इसके प्रति जो लोगों का प्रेम होता है, महात्मा गांधी के द्वारा जो संदेश दिया जाता है उसको भारत के लोग धीरे धीरे समझने लगे थे। और यही वजह था कि चंपारण में यानी कि महात्मा गांधी का जो पहला सत्याग्रह था, चंपारण सत्याग्रह 1917 का, वह सफल होता है। उसके बाद अहमदाबाद खेड़ा का भी आंदोलन जो है वो सफल हो जाता है। इस तरीके से यहीं से ही महात्मा गांधी, आप देखिएगा, एक अलग पहचान बना चुके थे। जब उनको चंपारण सत्याग्रह में सफलता मिली तब रविन्द्रनाथ जो टैगोर हैं उन्होंने उनको बड़े प्यार से राष्ट्रपिता की उपाधि भी प्रदान किया था। उसी समय यहीं पे ये बात कहता है और कह रहा है कि वही प्रथम विश्व युद्ध के बाद उपजे असंतोष को दबाने के लिए अंग्रेजों ने दमन का सहारा लिया। क्योंकि प्रथम विश्व युद्ध में आप देख रहे होंगे 1914 से लेकर के 1918 के बीच में जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ, इसमें बहुत सारी क्रांतिकारी और बहुत सारा उथल पुथल भी हो रहा था। आप देखते होंगे 1907 में कांग्रेस जो है दो भागों में बढ़ जाती है, एक होता है नरम दल और दूसरा होता है गरम दल। क्योंकि जो गरम दल के जो लोग होते हैं वो अलग विचारधारा को मानते हैं, उनका मानना होता है दोनों का लक्ष्य एक ही है लेकिन दोनों का रास्ता अलग अलग है। नरम दल का उद्देश्य भी वही है जो गरम दल का उद्देश्य है, लेकिन दोनों का जो मार्ग है वो अलग अलग हो जाता है। और यह सब चीज़ें 1907 से पहले ही, यानी कि 1905 में जो बंगाल का विभाजन आप देखते हैं, वहाँ से इसकी गति जो होता है वो तीव्र हो जाता है और यह बढ़ते बढ़ते इसका जो रूप है वो विकराल होने लगता है। और यह विकराल रूप तब धारण करता है जब ब्रिटिश हुकूमत ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाती है, ज़्यादा उनका समय यानी कि विश्व युद्ध में फंस जाता, विश्व युद्ध में चला जाता है। और इसी मौका का फ़ायदा उठा करके हमारे भारत के जो क्रांतिकारी युवा हैं वो चाहते हैं कि सशस्त्र विद्रोह के द्वारा ब्रिटिश हुकूमत की जड़ को ही समाप्त कर दिया जाए। और ब्रिटिश हुकूमत को भी इस बात का डर रहता है, इस चिंता रहता है कि अब इन सारे लोगों पे अंकुश कैसे लगाई जाए, क्योंकि एक कानून ऑलरेडी काम कर रहा था जिसका असर और जिसका फ़ायदा भारत में नहीं दिख रहा था। और इन्हीं क्रांतिकारी विचारधाराओं को, क्रांतिकारी जो राष्ट्रीय चेतना का उभार जो दिख रहा था इस समय, इसी पे अंकुश लगाने के लिए ब्रिटिशों ने रोलेट एक्ट जो कानून था इसको पारित किया। उस समय पूरी दुनिया में हम लोग कहीं ना कहीं हमारी जो आवाम थी, हमारे उस समय क्रांतिकारी विचारधारा के मानने वाले जो लोग थे, कहीं ना कहीं कोई चीज़ें सीख रहे थे। क्योंकि आप देखेंगे रशिया में जो रूस में क्रांति 1917 में हुआ, उससे प्रेरणा सिर्फ भारत ही नहीं लिया बल्कि अन्य देश को भी प्रेरणा मिल रही थी। और यही वजह था कि आप देखेंगे जर्मनी और जापान में भी अलग अलग जो क्रांतिकारी संगठन था उसकी स्थापना किया जा रहा था। ये चिंता भारत में रहने वाले जो ब्रिटिश हुकूमत थी उसको सबसे ज़्यादा सता रही थी।
उन्होंने मार्च 1919 में रौलट एक्ट नामक कानून बनाया, जिसमें संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति को निश्चित समय तक गिरफ्तार किया जा सकता है, है ना। ये रौलट एक्ट क्या कहता है, चलिए आगे हम लोग देखेंगे। कहता है कि इन्होंने मार्च 1919 में रौलट एक्ट नामक कानून बनाया, जिसमें संदेह के आधार पर किसी व्यक्ति को अनिश्चित समय तक गिरफ्तार किया जा सकता था। गांधी जी ने रौलट एक्ट के विरोध में 6 अप्रैल 1919 को राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाने का निर्णय लिया। 6 अप्रैल 1919 को याद रखिएगा, पूछा जा सकता है महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाने का निर्णय कब लिया, तो 6 अप्रैल 1919 को। 1918 में रौलट एक्ट का प्रकाशन जैसे ही हुआ, पूरे भारत में लोग हड़तालें करना शुरू कर दिया। पूरे भारत में लोग अपनी दुकानें बंद कर कर विरोध इसका किया। यहाँ तक कि एक दिन का उपवास भी रखा गया ताकि शायद ब्रिटिश हुकूमत को इस बात का एहसास हो और इस कानून को वापस ले ले। महात्मा गांधी का निवेदन बार बार हो रहा था कि आप इस कानून को वापस लीजिए, क्योंकि भारत के जनमानस इसके लिए तैयार नहीं थी। भारत के जनमानस को ये बात पता था कि हमारे भारत के लोगों में राष्ट्रीय चेतना का जो विकास है वो बहुत तीव्र गति से बढ़ रहा है, और ब्रिटिश हुकूमत इसके लिए कैसे तैयार होती, कैसे छोड़ सकती थी। ब्रिटिश हुकूमत को इस बात का डर हो रहा था कि अगर राष्ट्रीय चेतना तीव्र गति से और उनकी पराकाष्ठा अगर सबसे ज़्यादा पिक पॉइंट पर अगर हो गई तो फिर हमारे भारत में रहना और भारत में इतना सारा जो हम शोषण का जो काम करते हैं, ये सब एक ही पल में पलक झपकते ही ये लोग हमें ख़त्म कर देंगे और यहाँ से भगाने में टाइम नहीं लगेगा। तो 6 अप्रैल 1919 को राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाने का निर्णय लिया गया और ये महात्मा गांधी के द्वारा हुआ था। राष्ट्रव्यापी विरोध एवं प्रदर्शन हुए। इसी क्रम में पंजाब के दो नेताओं जिनका नाम है सैफुद्दीन किचली और एवं सत्यपाल को क्या कर दिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया, है ना, गिरफ्तार कर लिया गया। और पंजाब के लोग विरोध प्रदर्शन के लिए 13 अप्रैल 1919 को, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को होता है। बैसाख का वो दिन था, है ना। माइकल ओडायर के द्वारा गोली चलाने का आदेश दिया जाता है और लगातार गोलियां 10 मिनट तक चलती है। बैसाखी का वो दिन था, पूछा जा सकता है। दो जो नेता है जो कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं वो सैफुद्दीन किचली और डॉक्टर सत्यपाल होते हैं, है ना, इन्हीं को गिरफ्तार कर लिया गया। और पंजाब के लोग विरोध प्रदर्शन के लिए 13 अप्रैल 1919 को बड़ी संख्या में जालियांवाला बाग जो अमृतसर में है जमा हुए। लोग सभा कर ही रहे थे कि पुलिस ने बिना चेतावनी के भीड़ पर गोली चलानी शुरू कर दी। सैकड़ों लोग मारे गए एवं हजारों की संख्या में घायल हुए। सारे देश में इस घटना ने लोगों को आंदोलित कर दिया।
इसे क्या कर दिया? आंदोलित कर दिया। तो हम लोग फिर आगे पढ़ेंगे, क्योंकि कोशिश हम करते हैं, क्योंकि पूरा डिटेल्स तो यहाँ पे नहीं बता सकते, अभी भी थोड़ा बहुत ही आपको बताया है क्योंकि 8th class की है, और जितना भी हम लोग आगे क्लास में पढ़ेंगे पूरा डिटेल्स हम इसको लेते चलेंगे, ठीक है। और खिलाफत और असहयोग जो है इसके बाद हम लोग करते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लोग अच्छे तरीके से पढ़िए। bpsc teacher के लिए और बीपीएससी सिविल सर्विसेज के लिए मैं अभी भी कह रहा हूँ कि सिर्फ एक किताबें है, अगर आप उसको अच्छे तरीके से पढ़ते हैं तो आपकी बौद्धिकता, आपकी वैज्ञानिक दृष्टिकोण बढ़ जाती है। अगर आप टीचर बनते हैं तो आपके हाथों के द्वारा, आपके द्वारा जो भविष्य का निर्माण होगा बड़ा ही सुंदर और बड़ा ही सजग होगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thank you very much आप सभी लोगों को।